हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the vocab show में। आज हम लोग the vocab show में बात करने जा रहे हैं डे 33। इससे पहले हम लोग 32 क्लास पढ़ चुके हैं। The vocab show एक ऐसा शो है जहां पर आप बनते हैं आत्मनिर्भर। कहां पर, किस माध्यम से? माध्यम आपका है वोकैबुलरीज का, माध्यम है वर्ड मीनिंग्स का। तो वर्ड मीनिंग्स में आत्मनिर्भर अगर बनना है आपको तो the vocab show देखना ना भूले हर रात साढ़े नौ बजे, ठीक है। जुड़े हमारे साथ इस चैनल के साथ और आपको वर्ड मीनिंग में यानी वोकैबुलरीज में बनाया जाएगा आत्मनिर्भरता के साथ, और आप अपने जीवन में बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आप अगर किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि आप स्टूडेंट हैं, तो, तो आपके एग्जाम के लिए बेहतर होगा ही। साथ ही साथ अगर आप जॉब में हैं, किसी भी प्रोफेशन में हैं, तो अभी आपके लिए वोकैबुलरीज का ये जो सीरीज है काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होगा। इवन जो बच्चे अभी टेंथ से नीचे भी क्लास में पढ़ रहे हैं तो उनके लिए भी अपना ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण यानी क्रूशियल साबित हो सकता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के सेशन को, और आज हम लोग बात करते हैं डे 33 में कुछ महत्वपूर्ण वर्ड मीनिंग्स यानी synonyms के बारे में। आगे बढ़ें उससे पहले हम लोग एक जबरदस्त कोटेशन हर दिन की तरह देखते हैं, और ये आपको मोटिवेट करने के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आप और भी एनर्जाइज रहें, मोटिवेट रहें। If you can not do great things, do a small things in a great way. बहुत सुंदर लिखा है, अगर आप if you can not do great things, देखिए बहुत बढ़िया ध्यान समझिएगा इसको। If you can not do great things, अगर आप किसी भी काम को, है ना, यानी बड़े काम को अगर आप नहीं कर सकते हैं, do a small things in a great way, तो आप छोटा छोटा काम ही करिए लेकिन उसे बड़े तरीके से करिए, जैसा कि the vocab show में किया जा रहा है, ठीक है। तो अगर आप अपने लाइफ में कोई भी बड़ा काम अचानक नहीं कर सकते, कोई दिक्कत नहीं भाई, आप टेंशन परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप छोटे छोटे कामों को बड़े तरीके से करिए इन अ ग्रेट वे, ठीक है ना। तो चलिए इस कोटेशन का बहुत ही शानदार मतलब है जिसको अपने लाइफ में अमल भी करना है। आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज के वोकैब शो का पहला सवाल आपके स्क्रीन पे ये है, बताएंगे इसका सही आंसर। पहला सवाल लिखा आपका कॉन्ट्रैप्शन। क्या लिखा है? कॉन्ट्रैप्शन। ध्यान दीजिएगा, कॉन्ट्रैप्शन मीन्स क्या होता है? कॉन्ट्रैप्शन का मतलब होता है, फटाफट आप लोग आंसर भी करते चलिए साथ साथ में, है ना। कॉन्ट्रैप्शन का मतलब होता है यंत्र, जिसको आप बोलते हैं मशीनरी या बोलते हैं इक्विपमेंट। क्या बोलते हैं आप लोग? इक्विपमेंट बोलते हैं, है ना। इक्विपमेंट या मशीनरी बोलते हैं, यानी यंत्र कह सकते हैं इसको, औजार कह सकते हैं, डिवाइस कह सकते हैं। तो आपका सही आंसर यहां हो जाएगा डिवाइस, ठीक है। वैली का मतलब घाटी होता है, फॉरेस्ट जंगल होता है, और विंडो का मतलब होता है खिड़की, ऐसा तो होगा नहीं। तो क्या कॉन्ट्रैप्शन मतलब होता है इक्विपमेंट यानी डिवाइस के अर्थ में, जिसको आप मशीनरी भी कह सकते हैं, ठीक है। सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर देखते हैं। अगला सवाल जो लिखा है, लिखा है काउंटर वेलिंग।
चलिए बताइए इसका सही आंसर। काउंटर वेल का मतलब क्या होता है? काउंटर वेल का मतलब है किसी चीज को इक्वलाइज करने के अर्थ में होता है, यानी अगर आपका कुछ नुकसान हो गया तो उसको क्या करना है, भरपाई करना है। तो फटाफट इसका आंसर दीजिए, आप लोग बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो काउंटर वेलिंग का सही जो आंसर यहाँ हो जाएगा, बताइए फटाफट। चलिए बहुत सही, कुछ लोगों का सही आंसर भी है भाई। काउंटर वेलिंग का मतलब क्या होता है? काउंटर वेलिंग का मतलब होता है कॉम्पेंसेटिंग, यानी क्या करना, क्षतिपूर्ति करना, क्षतिपूर्ति करना, जिसका मतलब होता है मेकअप फॉर। क्या होता है? एक मीनिंग होता है मेक अप फॉर, और मेकअप फॉर का मतलब ही होता है कॉम्पेंसेट करना, यानी क्षतिपूर्ति करना। तो इसका ये मीनिंग हो जाएगा, ठीक है। आर्ग्यूमेंट से बना है आर्ग्यूमेंटेटिव, मतलब क्या करना, तर्क वितर्क बहस करने के अर्थ में। क्राइंग चिल्लाना, कंप्लेनिंग मतलब होता है शिकायत करने के अर्थ में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या हमारे स्क्रीन पे। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया है। अगला जो मीनिंग है फेरेट। इस फेरेट का मतलब बताना आपको फटाफट, बताइए फेरेट मीन्स क्या होता है, बताइए। फेरेट आप जानते हैं, फेरेट का मतलब होता है किसी चीज को क्या करने के अर्थ में, चुराना, स्टील, सर्च खोजना, या फॉरगेट या फाइट। तो फेरेट का मतलब होता है किसी चीज को खोजना, यानी सर्च करने के अर्थ में होता है, जिसको आप बोलते हैं लुक फॉर। क्या होता है? लुक फॉर, यानी खोजना या तलाशना। खोजना है क्या करना, तलाशना, तलाश करना। सही आंसर यहाँ हो जाएगा सर्च, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा, एक मीनिंग होता है फोरेज। फोरेज होता है फोरेज। फोरेज का मतलब होता है भोजन की तलाश करना। क्या करना? फोरेज का मतलब होता है, फोरेज का मतलब क्या होता है? भोजन की तलाश करना होता है, ठीक है। भोजन की तलाशना या तलाश करना। चलिए ध्यान रखिएगा, तो फोरेज होता है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। फॉरगेट मतलब होता है भूल जाने के अर्थ में, फाइट लड़ना होता है, जानते हैं आप लोग। स्टील मतलब चुराना होता है। स्टील का मतलब चुराना होता है, एक मीनिंग होता है यहाँ पर flinch, F L I N C H, flinch. Flinch का मतलब है छोटी मोटी चोरी। क्या होता है? छोटी मोटी चोरी, यानी कि आप छोटी मोटी अगर चोरी करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? हम लोग फ्लिंच बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जिसको हम लोग पिल्फर बोलते हैं, pilfer, P I L F E R, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया है, आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर देखते हैं क्या है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है एविंस, बताएंगे इस एविंस का मतलब क्या होता है। एविंस बहुत सुंदर मीनिंग है। जैसे मान लिया जाए कोई भी चीज़ आप पढ़ाई करते हैं और पढ़ते पढ़ते आपको वो चीज़ अच्छा लगता है, याद हो जाता है, आप उसको क्या करते हैं, किसी और को पढ़ाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं आप उसको, यानी उसको आप दिखाना चाहते हैं। तो एविंस का मतलब होता है शो करना। शो करने का मतलब एग्जिबिट करना होता है, ठीक है। एविंस का मतलब होता है शो करना, एग्जिबिट करना मतलब दिखाना या प्रदर्शित करना, ऐसा कह सकते हैं।
प्रदर्शित करना, ठीक है। चलिए, रेसिस्ट का मतलब होता है क्या करना? रेसिस्ट का मतलब होता है प्रतिरोध करने के अर्थ में। इन्फर्म का मतलब होता है दुर्बल या कमजोर। इन्फर्म का मतलब होता है दुर्बल या कमजोर होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला सवाल देखते हैं क्या है। अगला सवाल आपका है रेप्रेजल, बताएंगे इसका सही आंसर। लोनलीनेस, रिटेलिएशन, रिम्यूनरेशन या प्लेजर। रेप्रेजल का मतलब क्या होता है बताइए, बहुत ही अच्छा मीनिंग दिया हुआ है। रेप्रेजल का मतलब देखिए, इसका मतलब होता है, आप जानते हैं क्या करना, किसी से रिवेंज लेने के अर्थ में। और रिवेंज का मतलब भाई रिवेंज, रिवेंज या इसी को पढ़ते हैं आप लोग अवेंज, और इसका मतलब होता है प्रतिशोध लेने के अर्थ में, प्रतिशोध है ना, या होता है बदला, होता है बदला लेना। इसका सही आंसर होगा रिटेलिएट करना या रिटेलिएशन, ठीक है। जबकि रिम्यूनरेशन का मतलब होता है मुआवजा के अर्थ में, मेहनताना होता है, मेहनताना, सैलरी बोलते हैं आप लोग, है ना। प्लेजर का मतलब है हैप्पीनेस, प्रसन्नता के अर्थ में। और लोनलीनेस का मतलब होता है अकेलापन, लोन से बना है लोनली, लोनलीनेस का मतलब अकेलापन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या है। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यह है। अगला मीनिंग दिया आपका पेक्यूनरी, क्या दिया मीनिंग? पेक्यूनरी दिया है। और इस पेक्यूनरी मीन्स क्या होता है बताइए। पेक्यूनरी का मतलब होता है, पेक्यूनियर से बना है, है ना, पेक्यूलियर अलग मीनिंग होता है, यहां मीनिंग दिया है पेक्यूनियर, ठीक है। तो इसका मतलब होता है रुपया पैसा से संबंधित, रुपया पैसा से संबंधित, रुपया पैसा से संबंधित, उसी को हम बोलते हैं पेक्यूनियर। तो पेक्यूनरी का मतलब होता है पर्टेनिंग टू मनी, क्या हाँ बोलेंगे? पर्टेनिंग टू मनी, ठीक है। चलिए ये सब ऐसे ऑप्शन दिया है यहाँ पे, आगे बढ़ जाते हैं, अगले सवाल की ओर देखते हैं। अगला सवाल आपका लिखा है कांग्रीगेशन, क्या लिखा मीनिंग? कांग्रीगेशन बताएंगे। बहुत ही सुंदर मीनिंग दिया है यहाँ पर, कांग्रीगेशन। कांग्रीगेट से बना है कांग्रीगेशन, जिसका मतलब होता है कहीं एक जगह गैदर होना, इकट्ठा होने के अर्थ में, यानी भीड़ या जमावड़ा कह सकते हैं, जमावड़ा, जहां पर एक साथ बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं उसी को हम बोलते हैं कांग्रीगेशन। यानी आप इसको गैदरिंग कह सकते हैं, गैदरिंग, जिसे आप मीटिंग बोलेंगे, मीटिंग बोलेंगे, है ना। कॉन्सेंट्रेट का मतलब होता है अपने माइंड को पूरी तरह फोकस करना, एक जगह पे लगाना, कॉन्सेंट्रेट करना, ठीक है। डिस्कशन होता है कोई चीज डिस्कस करने के अर्थ में। जजमेंट का मतलब होता है निर्णय, क्या होता है इसका मतलब? निर्णय होता है जजमेंट का मतलब। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल लिखा है मीनिंग काउंटरफिट, क्या लिखा है मीनिंग? काउंटरफिट लिखा है। तो काउंटरफिट का मतलब कांस्टेंट, अननोन, बायस्ड या फेक। काउंटरफिट का मतलब जाली होता है, क्या होता है? जाली, या होता है नकली। काउंटरफिट का मतलब जाली या क्या होता है? नकली होता है। सही आंसर करेंगे यहां पर फेक करेंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। कांस्टेंट का मतलब लगातार होता है, अननोन का मतलब अज्ञात, बायस का मतलब होता है पक्षपात, पक्षपात जिसको आप पार्शियल बोलते हैं, पार्शियल।
जबकि इम्पार्शियल का मतलब निष्पक्ष होता है। क्या होता है? इम्पार्शियल का मतलब होता है निष्पक्ष, यानी अनबायस्ड कह सकते हैं आप लोग। क्या कह सकते हैं? अनबायस्ड। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, है ना। अगला स्क्रीन, अगला मीनिंग आपके स्क्रीन पे ये है। बहुत सुंदर मीनिंग दिया आगे, क्या लिखा है? रियूज। रियूज का मतलब क्या होता है बताइए। बहुत अच्छा मीनिंग दिया यहाँ पर, रियूज। देखिए रियूज का मतलब होता है किसी के साथ क्या करना, धोखाधड़ी करना। क्या करना? किसी के साथ छलावा करना, धोखाधड़ी करना, छल कपट करना, ऐसा मीनिंग होता है। तो रियूज का मतलब होता है, यहां सही आंसर करेंगे स्ट्रेटजम, धोखाधड़ी करने के अर्थ में, धोखाधड़ी, ठीक है। छलावा बोल सकते हैं इसको, स्ट्रेटजम बोल सकते हैं। बहुत सुंदर मीनिंग दिया मॉडलिंग। मॉडलिंग का मतलब है भाई सेंटिमेंटल होता है। क्या होता है इसका मतलब? सेंटिमेंटल, है ना। इमोशनल कह सकते हैं आप लोग, भावुक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है आपके स्क्रीन पे देखिए। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया है फेटिड। फेटिड का बताना है सही आंसर आपको, बताइए फटाफट। फेटिड का देना है सही आंसर। फेटिड का मतलब होता है बदबूदार। क्या होता है इसका मतलब? बदबूदार होता है। इसका सही आंसर करेंगे यहां पर कॉमिकल, ऑर्नामेंट, स्टिंकिंग या रेगुलर। इसका सही आंसर होगा स्टिंकिंग, ठीक है। ऑर्नामेंट का मतलब गहना के अर्थ में होता है, कॉमिकल कॉमिक से बना है, ठीक है ना। यहाँ सही आंसर आपका हो जाएगा स्टिंकिंग। तो फेटिड का मतलब बदबूदार यानी स्टिंकिंग बोलेंगे यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, और तो कुछ है नहीं इसमें, ठीक है। नेक्स्ट, अगला जो आपका है मीनिंग देखिए क्या है। अगला मीनिंग आपके स्क्रीन पे रहा ये एडमोनिश लिखा हुआ है, बताइए एडमोनिश। एडमोनिश का मतलब क्या होता है भाई? एडमोनिश पढ़ चुके हैं कई बार आप लोग। इसका मतलब होता है किसी को डांटना के अर्थ में, डांट फटकार लगाना होता है एडमोनिश का मतलब। इसे आप बोलते हैं चाइड। क्या बोलते हैं हम लोग? चाइड बोलते हैं, या बोलते हैं रिब्यूक। क्या बोलते हैं? रिब्यूक। तो चाइड हो गया, रिब्यूक हो गया, <clears throat> या क्या बोलते हैं? रिप्रूफ बोलते हैं, रिप्रूफ या रिब्यूक बोलते हैं ना। तो डांट फटकार लगाना होता है, डांटना होता है इसका मतलब, ठीक है। तो एडमोनिश मतलब होता है चाइल्ड, रिब्यूक, रिप्रूफ, डांटने के अर्थ में। सही आंसर यहाँ क्या करेंगे? वार्न करेंगे, क्योंकि और कोई यहाँ ऑप्शन दिया नहीं है। तो वार्न में क्या होता है? किसी को चेतावनी देने के अर्थ में, ठीक है। वार्न करना मतलब क्या करना भाई? चेतावनी देना। इतने सारे वर्ड है, अगर इसको आसानी से पढ़ें आप लोग तो याद हो जाएगा सब, है ना। कैप का मतलब होता है बच निकलना होता है, भाग जाना होता है स्कैप। वर्षी पूजा करना, और यहाँ दिया डिस्ट्रीब्यूट बॉम्ब दिया है, तो कोई मतलब ही नहीं है इसका। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या है। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, इम्पोस्ट। देखिए कई लोगों को लग रहा होगा कि ये सर इम्पोज लिखा होना चाहिए। इम्पोज भी होता है भाई। इम्पोज का मतलब किसी पर कोई चीज थोपना होता है। जैसे टैक्स को हम लोग इम्पोज करते हैं, कर थोपते हैं हम लोग, है ना। तो किसी के ऊपर थोपने के लिए इम्पोज यूज करते हैं। बट यहाँ जो दिया है मीनिंग वो लिखा है इम्पोस्ट। इम्पोस्ट का एग्जैक्टली मतलब होता है कर ही होता है, कर यानी टैक्स होता है। इम्पोस्ट मीन्स क्या होता है? कर होता है। सही आंसर यहाँ करेंगे ऑप्शन नंबर चार। जबकि इम्पोज का मतलब होता है किसी पर कोई चीज थोपने के अर्थ में, थोपना, है ना, इम्पोज। इम्पोज के साथ प्रीपोजिशन ऑन आता है, अपॉन आता है। कोरस का मतलब होता है खुरदरा के अर्थ में होता है, खुरदरा, जिसको हम बोलते हैं रफ। क्या बोलते हैं? रफ। फर्टिलाइजर का मतलब उपजाऊ होता है, उर्वरक होता है। डिस्पैच का मतलब कोई चीज भेजने के अर्थ में होता है, डिस्पैच करना। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। फॉरगो, बहुत अच्छा मीनिंग दिया है। फॉरगो, फॉरगो बताएंगे इसका सही आंसर। रिनाउंस, डिसओन, लीव या एक्यूमुलेट। तो जानते हैं आप लोग, आइए हम लोग नीचे से देखते हैं ऑप्शन में क्या लिखा है मीनिंग। एक्यूमुलेट का मतलब क्या होता है? एक्यूमुलेट का मतलब होता है गैदर करना, यानी जमा करने के अर्थ में होता है। एक्यूमुलेट मीन्स क्या होता है भाई? जमा करना होता है, ठीक है। लीव मतलब छोड़ देना होता है, और लीव फॉर का मतलब होता है प्रस्थान करने के अर्थ में, है ना, जानते होंगे आप लोग। अगर लीव के साथ प्रीपोजिशन फॉर लगा दें हम, इसका मतलब क्या होता है? प्रस्थान करना होता है। डिसऑन का मतलब किसी चीज से क्या करना, बेदखल कर देना। और अगला जो मीनिंग दिया आपका रिनाउंस लिखा है, ठीक है। तो फॉरगो का मतलब होता है किसी चीज को त्यागने के अर्थ में, रिनाउंस, या बोलते हैं रेलिंक्विस, रेलिंक्विस यानी क्या होता है? त्यागना होता है, त्यागना, छोड़ना, ऐसा बोलते हैं। हालांकि कई जगहों पे छोड़ने के अर्थ में इसका आंसर लीव भी मिल सकता है आपको, लेकिन यहाँ पर चूंकि रिनाउंस दिया हुआ है तो आप वही करेंगे। तो फॉरगो मतलब रेलिंक्विस, रिनाउंस या फॉरसेक, है ना, क्या होता है? फॉरसेक भी होता है, फॉरसेक, फॉरसेक मतलब त्यागना होता है। गिव अप हो सकता है, छोड़ना, त्यागने के अर्थ में। तो ये सारे मीनिंग यहाँ पर हो सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया, बताइए। इनडाइटमेंट, इसको इनडिक्टमेंट नहीं पढ़ेंगे, इस मीनिंग को हम लोग इनडिक्टमेंट नहीं पढ़ेंगे, यहां पढ़ेंगे इनडाइटमेंट पढ़ेंगे, इनडाइटमेंट। ध्यान दीजिएगा यहां पर क्या लिखा है, इनडाइटमेंट लिखा है। तो इस इनडाइटमेंट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी पर क्या करना, इनडाइट पढ़े होंगे आप लोग, किसी पर आरोप मढ़ने के अर्थ में होता है। क्या होता है? किसी पर आरोप मढ़ना यानी आरोप लगाना, आरोप या दोष लगाना। हाँ। किसी पर आरोप या दोष लगाने के अर्थ में होता है इनडाइटमेंट। सही आंसर हो जाएगा अरेनमेंट। क्या हो जाएगा? अरेनमेंट। और आप जानते हैं मेंट से अंत करता है क्या होता है भाई? नाउन होता है। एम ई एन टी से अंत करता है क्या होता है? नाउन होता है आपका। इनट्रैपमेंट, ट्रैप का मतलब है किसी को अपने जाल में फंसाना होता है, है ना। इनट्रैप जाल में फंसाना, मेंट लगा दिया, नाउन बन गया। इनडॉक्ट्रिनेशन, देखिए डॉक्ट्रिन का मतलब होता है सिद्धांत, यहाँ इन लगा दिया तो असिद्धांतिक। और इंड्यूस से बना इंड्यूसमेंट, इंड्यूस का मतलब होता है किसी को क्या करना, बढ़ाना या उसको प्रोत्साहित करने के अर्थ में, इंड्यूस करना यानी कि उसको बढ़ाने के अर्थ में, ठीक है। तो सारे के सारे जो मीनिंग है उसका केवल आपको देखना है पार्ट्स ऑफ स्पीच और उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या है।
अगला मीनिंग दिया आपका एब्स्टीमियस। क्या दिया मीनिंग? एब्स्टीमियस। देखिए यहाँ भी ओ यू एस से अंत किया है, क्या करेंगे आप लोग? एडजेक्टिव कर देंगे। आप हर एक वर्ड का पार्ट्स ऑफ स्पीच आसानी से ढूंढ सकते हैं आप लोग, केवल सफिक्स के माध्यम से। तो एब्स्टीमियस का मतलब ही होता है अपने आप पर काफी कंट्रोल रखने के अर्थ में, है ना। जैसे पढ़े ना आप लोग सेल्फ कंट्रोल, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? अपने आप पर काफी कंट्रोल रखना, इसको आप बोलते हैं संयमी रखना, यानी संयम होने के अर्थ में संयमी बोलते हैं इसको। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? रेसिस्टेंट, टेम्परेट या सुपरस्टिशन या केयरफुल। इससे इसका आंसर हो जाएगा टेम्परेट के अर्थ में, संयमी, ठीक है। जबकि सुपरस्टिशन मतलब क्या होता है? अंधविश्वास होता है, अंधविश्वास, ठीक है। केयरफुल का मतलब होता है काफी चौकन्ना, सावधान, डिस्क्रीट के अर्थ में होता है, है ना, पढ़े आप लोग। और रेसिस्ट से बना है रेजिस्टेंट, यानी प्रतिरोध के अर्थ में। एक एक मीनिंग को आप लोग ध्यान समझ सकते हैं। और सभी सबसे बड़ी बात है इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच आप लोग देख सकते हैं। ए एन टी से अंत किया तो नाउन हो जाएगा, सॉरी एडजेक्टिव हो जाएगा यहाँ पर। ए टी से जो अंत करता है तो वर्ब भी होता है और एडजेक्टिव भी होता है। यहाँ पर टेम्परेट क्या है? एडजेक्टिव है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कुछ और सवाल। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया, प्रोबिटी बताएंगे। इस प्रोबिटी का मतलब क्या हो जाएगा? तो आप जानते हैं प्रोबिटी का मतलब होता है, हालांकि ये मीनिंग बना है प्रोब से, प्रोब का मतलब किसी चीज को सर्च करना, खोजना, ढूंढना होता है, लेकिन प्रोबिटी का मतलब थोड़ा अलग होता है। प्रोबिटी का मतलब होता है इंटीग्रिटी। क्या होता है इसका मतलब? इसका मतलब होता है इंटीग्रिटी। और इंटीग्रिटी का मतलब आप जानते हैं कर्तव्यनिष्ठ के अर्थ में होता है। इंटीग्रिटी का मतलब होता है ईमानदारी के अर्थ में, ठीक है ना, ईमानदारी होता है इसका मतलब, सत्यनिष्ठा बोलते हैं आप लोग इसको, ठीक है। इसका सही आंसर क्या करेंगे आप लोग? कॉर्टसे का मतलब होता है विनम्रता, है ना, कर्टसी इसको बोलते हैं, कर्टसी, ठीक है। प्रॉम्प्टनेस, प्रॉम्प्टनेस का मतलब क्या होता है भाई? प्रॉम्प्टनेस का मतलब होता है स्विफ्टनेस, स्विफ्टनेस, है ना, यानी तीव्रता के अर्थ में होता है, तीव्रता या शीघ्रता, शीघ्र का, शीघ्रता कह सकते हैं आप लोग, शीघ्रतापूर्वक यानी शीघ्र, जल्दबाजी में। एफिशिएंसी का मतलब योग्य होता है, सही आंसर हो जाएगा अपराइटनेस। तो अपराइटनेस मतलब क्या होता है? ईमानदारी हो जाएगा। आपका सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल लिखा आपका स्कॉर्न। क्या लिखा है? स्कॉर्न। तो स्कॉर्न मीन्स क्या हो जाएगा? स्कॉर्न का मतलब हो जाएगा आपका नफरत या घृणा, इसको हेट बोलते हैं, घृणा या नफरत, ठीक है। इसका सही आंसर बताइए, कंसाइज, डिस्पाइस, बायस या फियर्स। सही आंसर यहाँ करेंगे डिस्पाइस, ठीक है। देखिए बायस मैंने बताया था अभी आपको, पक्षपात, किसी का पक्ष लेने के अर्थ में। फियर्स का मतलब होता है भयानक होता है, क्या होता है इसका मतलब? भयानक। कंसाइज मीन्स होता है ब्रीफ के अर्थ में, ब्रीफ, इसको क्या बोलते हैं आप लोग? संक्षिप्त बोलते हैं, ब्रीफ, ठीक है। चलिए तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा क्या? डिस्पाइस। आगे बढ़ते हैं, कुछ और सवाल देखते हैं हम लोग क्या है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया, कैंटन केरस। क्या दिया मीनिंग? कैंटन केरस दिया है, बताएंगे इसका सही आंसर। कैंटन केरस का मतलब होता है किसी से क्या करना, झगड़ा करने के अर्थ में होता है, है ना। कैंटन केरस में से क्या होता है? झगड़ालू करना, झगड़ालू मतलब झगड़ा करने के अर्थ में झगड़ालू होता है। तो चूंकि ये ओ यू एस से अंत किया है तो एडजेक्टिव हो जाएगा आपका, है ना।
झगड़ालू। इसका सही आंसर क्या करेंगे? नॉइजी, क्वारलसम, रैश या डिसरेस्पेक्टफुल। यहाँ क्वारलसम हो जाएगा। नॉइजी का मतलब शोर शराबा होता है, हल्ला गुल्ला के अर्थ में। रैश का मतलब होता है उतावलापन। डिसरिस्पेक्टफुल किसी का सम्मान नहीं करना, असम्मान। तो सारा मीनिंग केवल आप प्रीफिक्स को देखकर, सफिक्स देखकर आसानी से पहचान सकते हैं आप लोग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और सवाल देखते हैं हम लोग, है ना। अगला मीनिंग दिया आपका एवरेशन। क्या दिया मीनिंग? एवरेशन। एवरेशन का मतलब क्या होता है बताइए। यहां भी आई यू एन से अंत किया है, क्या बोलते हैं? नाउन बोलेंगे इसको आप। इसका मतलब होता है अपने रास्ते से भटक जाना, यानी पथ भ्रष्ट, पथ भ्रष्ट, रास्ते से क्या होना, भटकना, ऐसा होता है। इसका सही आंसर हो जाएगा डेविएशन। क्या हो जाएगा यहां पर? डेविएशन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, जस्टिफिकेशन मतलब क्या होता है? जस्टिफाई करना किसी को उचित ठहराने के अर्थ में। इंटेंसिफाई करना मतलब बढ़ाना होता है, और रेशनल का मतलब होता है लॉजिकल। तो यहाँ पे रेशनलिटी बन गया, यानी तार्किकता कह सकते हैं आप लोग, तार्किकता। और I T Y से अंत किया है तो ये भी नाउन हो जाएगा, आई यू एन से अंत किया है सब नाउन हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना है। तो आज का वोकैब शो का आज अब देखते हैं, ये हमारा अंतिम सवाल है, देखते हैं क्या है। तो अगला सवाल यानी अंतिम सवाल आज के वोकैब शो का आपके स्क्रीन पे ये आ गया। एडमोनिशन दिया है मीनिंग, क्या दिया है? एडमोनिशन। बताएंगे इसका सही आंसर। किसी को जब हम कोई काम करने के लिए पहले से ही वार्न करते हैं तो उसी को हम बोलते हैं एडमोनिशन, चेतावनी देने के अर्थ में होता है। क्या होता है इसका मतलब? चेतावनी देना, वार्न करना। एडमोनिशन का मतलब होता है चेतावनी देना होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। रीजन, वार्निंग, एडमिशन या हिंड्रेंस, सही आंसर आपका जाएगा वार्निंग, ठीक है। चलिए, हिंड्रेंस मतलब बाधा होता है, जानते हैं हम लोग क्या होता है बाधा, जिसे आप बोलते हैं ऑब्स्टेकल। क्या बोलते हैं? ऑब्स्टेकल। इस तरीके से यूज करते हैं हम लोग। एडमिशन का मतलब होता है कहीं दाखिला लेने के अर्थ में, इसका सही आंसर होगा वार्निंग हो गया। तो ये था आज the vocab show day 33 का ये अंतिम सवाल। और हर दिन की तरह आपके पास एक और सवाल जाता है जिसका नाम है क्वेश्चन ऑफ द डे, ठीक है। तो आज ये है आपका क्वेश्चन ऑफ द डे। आप इसका आंसर दिया है मीनिंग लॉर्ड स्टार। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग, है ना, इस वीडियो के एंड में यानी डिस्क्रिप्शन में आप लोग कमेंट में, सॉरी कमेंट में आप लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन का आप लोग सही सही सब लोग आंसर कमेंट करेंगे और बताएंगे इसका सही आंसर क्या है। साथ ही साथ सब लोग अपना ओपिनियन जरूर दें कि आपको the vocab शो का सीरीज कैसा लग रहा है, क्योंकि आपकी ही राय हमें मोटिवेट करती है आगे बढ़ने के लिए। और अगर कुछ इसमें और अडेंडम करने की जरूरत पड़ती है तो वो आपका अपना जो ओपिनियन होता है, आपकी जो कमेंट्स होती है, इसी से हम लोग आगे देखते हैं कि और कुछ क्या ऐड करने की जरूरत है या सब कुछ बेहतर चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो जरूर अपनी राय दें, अपनी कमेंट्स दें, है ना, या फिर बताएं कि सब कुछ कैसा चल रहा है और अब तक जो वोकैब शो रहा है वो आपके लिए किस हद तक बेनिफिशियल रहा है। उम्मीद है कि आगे बेहतर रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो फिर इस क्वेश्चन का सब लोग आंसर करेंगे और।
आप इस चैनल से जुड़ करके अपनी वोकैब को बेहतर बना ही रहे हैं, साथ ही साथ हम लोग और भी आगे समुद्र मंथन जैसे सीरीज का प्लान है तो वहाँ भी करेंगे। चैनल को और ग्रो करिए, बढ़ाइए आप लोग, ठीक है ना, क्योंकि आपका सपोर्ट, आपका प्यार ही हमें मोटिवेट करता है आगे बढ़ने के लिए। तो चलिए आज के लिए फिलहाल इतना रखते हैं हम लोग, और सभी बच्चों को, ठीक है ना, आगे बढ़ने के लिए हमारी तरफ से हमेशा शुभकामनाएं तो हैं ही, साथ ही साथ हमारा आशीर्वाद भी आपके साथ है। आप काम करें, मेहनत करें और हमेशा आगे बढ़ते रहें, ठीक है। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ आज के इस सेशन को हम लोग यहीं पे वाइंड अप करते हैं। चैनल में जो बच्चे नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिए जरूर, और अधिक से अधिक इसको फैलाइए, शेयर करिए, ताकि ये भारत का सबसे बड़ा शो, नंबर वन शो बन सके वोकैब के मामले में। चलिए फिलहाल इतना ही रखते हैं। थैंक यू सो मच, जय हिंद।